हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो गाइस आज यहाँ पे जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ उसका टॉपिक है what makes you so unique. So guys आज इस रीडिंग में मैं ये एक्सप्लेन करने जा रही हूँ कि आपके अंदर ऐसी क्या खूबियाँ हैं या फिर क्या पॉजिटिव साइड है या फिर ऐसा क्या नेगेटिव साइड है आपका जो कि आपको दूसरों से अलग बनाता है, एक यूनिक पर्सनालिटी देता है, वो कौन सी चीज़ें हैं, ठीक है। तो उसी के बारे में गाइस आज हम लोग इस रीडिंग में इन डिटेल में जानने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, मैंने दो पाइल ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिए हैं। पाइल नंबर वन उन लोगों के लिए है जिनका भी नाम का पहला अक्षर जो है वो ए से लेके एम के अंदर आता है, या फिर आप लोग लव जो वर्ड है उसे पाइल नंबर वन के अकॉर्डिंग ले सकते हो। एंड पाइल नंबर टू उन लोगों के लिए है जिनका भी नाम का पहला अक्षर एन से लेके जेड के अंदर आता है, या फिर आप लोग BRAVE वर्ड को पाइल नंबर टू के अकॉर्डिंग ले सकते हो। सो गाइस ये आपके ऊपर है कि आप लोग अपने अपने नेम इनिशियल्स के अकॉर्डिंग पाइल का सिलेक्शन करना चाहते हो, या फिर यहाँ पे जो वर्ड है लव या फिर BRAVE उसके अकॉर्डिंग पाइल का सिलेक्शन करना चाहते हो, ठीक है। और गाइस ये जो रीडिंग यहाँ पे मैं कर रही हूँ ये कम्प्लीटली timeless reading है, general reading भी है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है गाइस। और मेरे जितने भी रीडिंग्स होते हैं ना सारे ही Timeless होते हैं और general reading भी होते हैं, तो आप लोग जब भी चाहो मेरे जिस भी रीडिंग को रेफर कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर प्रॉब्लम्स। और गाइस आप लोगों को आपका सोल्यूशन मिल जाएगा और मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है और आगे भी रहेगी। तो आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट दिखाना और जितना ज़्यादा हो सके ना आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइस, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और मैं भी ढेर सारे न्यू न्यू टॉपिक्स के ऊपर रीडिंग्स कर पाऊँगी एंड आप लोगों की लाइफ में एक छोटी सी प्यारी सी हेल्प ला पाऊँगी गाइस। तो अभी हम रीडिंग शुरू करते हैं पाइल नंबर वन से, जिन लोगों का भी नाम का पहला अक्षर ए से लेके एम के अंदर आता है या फिर जिन्होंने लव को चूज करा है, ठीक है। और ये जो रीडिंग मैं यहाँ पे कर रही हूँ ये हर कोई देख सकता है, ठीक है। तो गाइस जिन्होंने भी पाइल नंबर वन चूज करा है आप देख पा रहे हो दो कार्ड्स मैंने सिलेक्ट कर लिए हैं। द वर्ल्ड का कार्ड है गाइस इन रिवर्स में एंड थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड है।
तो Pile नंबर वन, आपके अंदर ऐसी क्या पॉजिटिविटी है या फिर ऐसी क्या नेगेटिविटी है जो कि आपको दूसरों से अलग बनाती है, एक यूनिक पर्सनैलिटी देती है। And you know what guys, वो चीज़ क्या है? आपका इंटेंस साइड। I know थोड़ा समझने में यहाँ पे दिक्कत आ रही होगी, मैं उसे एक्सप्लेन अच्छे से कर लूँगी, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ दैट आप एक ऐसी पर्सनैलिटी हो ना, एक इंटेंस पर्सनैलिटी मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ आपके अंदर, जहाँ पे कि शायद शायद आप कई सारी परेशानियों से या चीज़ों से, ऐसी ऐसी चीज़ों से आप गुजर चुके हो या गुजरने जा रहे हो, कुछ ना कुछ हो रहा है आपके life में कंटिन्यूसली, जहाँ पे कि आप ऐसी चीज़ों को एक्सपीरियंस कर रहे हो जो कि हर इंसान टॉलरेट नहीं कर पाते। ऐसा आपने आइदर अपनी चाइल्डहुड में करा है या फिर करंट सिचुएशन में आप कर रहे हो। एंड योर नियर फ्यूचर भी थोड़ा बहुत मुझे लग रहा है दैट हाँ थोड़ी दिक्कतें हैं आपके life में, लेकिन ये थोड़े टाइम के लिए है। दिक्कतों की बात कर रही हूँ, थोड़े टाइम के लिए है। आपकी जो सफरिंग आपको करना था आपने कर लिया, जितना आपको भुगतना था आपने भुगत लिया है, ठीक है। अब आपके life में प्यार की एंट्री होगी, ठीक है। The real love that you really want in your life ना गाइस, वही आपके life में एंटर करने जा रहे हैं। वो प्यार कुछ भी हो सकता है, आपका life पार्टनर हो सकते हैं, आपका ड्रीम जॉब हो सकता है, कुछ भी। लेकिन जो आप दिल से मैनिफेस्ट कर रहे हो ना, दिल से चाह रहे हो जिसे, वो चीज़ आपको मिलेगी। ये एक ब्लेसिंग के तौर पे मैं देख पा रही हूँ Pile नंबर वन, उसे बस ग्रैब कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे आपके अंदर क्या ऐसी यूनिक क्वालिटी है जो कि आपको सबसे यूनिक मीन्स सबसे अलग बनाती है, जो कि दूसरों के अंदर नहीं है। पहला तो गाइस आपके अंदर जो सहनशीलता, टॉलरेंस जिसे बोलते हैं, आप ज़रूरत से ज़्यादा टॉलरेट कर पाते हो। कभी कभार हाँ आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हो, आपका गुस्सा बाहर आ जाता है, लेकिन वो बाई चांस आता है। लेकिन आपके अंदर जो ये सहनशीलता है ना गाइस, वो हर किसी के अंदर नहीं रहता है। चाहे जितना भी कठिनाई आए आपके life में, आप डट के सामना करते हो। हर एक सुबह को एक नया दिन समझ के जीते हो। वो उम्मीद जो है वो आपकी आंखों में दिखता है। और ऐसे पर्सनैलिटी बहुत कम लोगों में होती है गाइस, जो कि सेल्फ मोटिवेटर होते हैं, जिन्हें दूसरों की हेल्प की, मोटिवेशन की, साहस जिसे बोलते हैं हेल्प, ठीक है, हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है, आप अकेले में ही सब कुछ हैंडल कर सकते हो। एक गुड प्रॉब्लम सॉल्वर भी आप हो। I know जब मैंने ये बोला कुछ मेरे व्यूअर्स सोचो कि आपको हंसी आ चुकी होगी, because आप ऐसा सोचते होगे कि यार अगर मैं इतना अच्छा प्रॉब्लम सॉल्वर होता या होती तो यार कुछ भी कर जाता अब तक। तो गाइस कभी कभार क्या होता है ना, टाइम भी होता है, आप चाहोगे कि सब कुछ मुझे अभी मिल जाए तो हो नहीं सकता, ठीक है, समय के अकॉर्डिंग आपको वो चीज़ मिलेगी। इसीलिए मैं बोल रही हूँ आपके अंदर वो प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी कह लो वो कूट कूट के भरा हुआ है, उसे थोड़ा समझने की कोशिश करो। और जो समझ चुके हैं वो अपने life में आगे अच्छा खासा बढ़ रहे हैं, वो मैं देख पा रही हूँ Pile नंबर वन। तो गाइस आपके अंदर सबसे हटके एक चीज़ जो है वो है आपकी सहनशीलता, आपका खुद के ऊपर भरोसा। कभी कभार डगमगा जाता है लेकिन हमेशा नहीं, भरोसा हमेशा रखते हो आप, खुद के ऊपर रखते हो। इवन आपकी इंटेंस आईज, मुझे यहाँ पे आपकी आंखें दिख रही है Pile नंबर वन, बहुत ही ज़्यादा इंटेंस आईज है आपकी, जहाँ पे कि कई दुख तकलीफें जो है वो समा के रखी है। एट द सेम टाइम एक उम्मीद भी दिखती है लोगों को आपकी आंखों में, उसमें दर्द भी है एंड उम्मीद भी है। उस तरह की आंखें हैं गाइस आपकी, एंड वही चीज़ आपको दूसरों से अलग बनाती है, एक यूनिकनेस देती है। Your eyes, your intense eyes, your intense personality, your intense nature. आपको समझना हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि आप बहुत ही ज़्यादा डीप पर्सनालिटी हो। आप खुद को हमेशा सबके सामने पूरी तरीके से खोल के रखना नहीं पसंद करते हो। लाइक, लाइक, uh, किताब, ठीक है, जब तक हम उस किताब को खोलते नहीं हैं, पढ़ते नहीं हैं, हम जान नहीं पाते हैं कि उसके अंदर क्या लिखा है। आप उस किताब की तरह हो जहाँ पे कि आपको पढ़ पाना हर किसी के बस की बात नहीं है। आप थोड़े closed off kind of personality हो, एंड वही इंसान आपके life में एंटर करेगा या करेगी जो कि आपको पढ़ पाएंगे, जो आपकी आंखों को पढ़ पाएंगे। ही और she will be the true love for you. आपको जो समझ पाएगा या फिर आपको जो समझ पाएगी ना, आप उसे चूज करना अपने life पार्टनर के तौर पे, ठीक है। ये एक हिंट था Pile नंबर वन आप लोगों के लिए कि अगर आपके माइंड में कभी भी वो क्वेश्चन आता है कि मैं कैसे पहचानूंगा या पहचानूंगी अपने life पार्टनर को, तो आप ऐसे पहचान सकते हो। जो आपको समझ रहा है वो आपके लिए सही है, ठीक है।
सो गाइज़ यहाँ पे मैंने कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स भी निकाल लिए हैं ताकि आप लोगों को प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ, ठीक है? सो, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बोला था दैट uh, आप एक डीप पर्सन हो। आप डीप थिंकर हो गाइस हमेशा आप कुछ ना कुछ आप सोचते रहते हो। ऐसा लोगों को फील होता है। लेकिन आपके अंदर एक नर्चरिंग केयरिंग साइड भी है जो कि आप ज़्यादातर खाना बनाने में शो करते हो। जैसे कि हम अपना प्यार जो है वो डिफरेंट डिफरेंट वेज में शो करते हैं। तो आप अपना प्यार को शो करने का आपका तरीका है just to cook food for your loved ones ठीक है, ये आपका तरीका है। अगर ऐसा आप नहीं करते हो तो गाइस आप एक चीज़ नोटिस करना इन योर नियर फ्यूचर आप ऐसा करना शुरू कर दोगे बहुत जल्दी। एंड उसके बाद गाइस आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो दैट हाँ मैम आप सही बोल रहे थे, हम ऐसा हमें खाना बनाने का शौक चढ़ चुका है, ठीक है? बिकॉज़ मैं वो शौक जो है वो देख पा रही हूँ आपके अंदर। इवन आपकी स्माइल जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारी है गाइस भले ही आपके आँखों में वो दर्द, वो उम्मीद दोनों ही दिखती है लोगों को, लेकिन आपके चेहरे पे जो एक स्माइल होती है ना, वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक बनाती है आपको। लोग सोचते हैं दैट आप कैसे हर तकलीफ़ को इतनी आसानी से हैंडल कर लेते हो। आप तकलीफ़ों को अपने चेहरे पे लाने देना नहीं पसंद करते हो। आप हाइड कर लेते हो। आप कैसे हाइड कर लेते हो? आप रोते नहीं हो। आप किसी के सामने अपना दर्द जो है वो ज़ाहिर नहीं करते हो। Still you always have that smile on your face. वो छोटी सी प्यारी सी मुस्कुराहट हमेशा आपके चेहरे पे रहती है। और क्लीनलीनेस के ऊपर आप थोड़ा ज़्यादा ध्यान देते हो, आप थोड़ा फॉर्मल वे में ड्रेसअप होना आपको अच्छा लगता है। मीन्स ऐसा नहीं है कि आ, कोई भी कलर के साथ कोई भी कलर आप पहन के निकल जाओगे, नो। परफेक्ट वे में आपको थोड़ा ड्रेसअप होके बाहर निकलना अच्छा लगता है। और गाइस एक चीज़ है, जो दूसरे लोग हैं, जो ऑपोजिट जेंडर के लोग हैं, जो आपको देखते हैं, चाहे वो आपके फ्रेंड हो, आपके कलीग हो या फिर कोई स्ट्रेंजर ही इंसान ही क्यों ना हो, वो थोड़ा सा अट्रैक्टेड हो जाते हैं आपके प्रति। दैट फ़िज़िकल अट्रैक्शन उन्हें रहता है और they really want experience that touch, that feel with you. वो आपके साथ इंटीमेट होना चाहते हैं। लोग आपके साथ, जो ऑपोजिट जेंडर के लोग हैं ना, वो आपके साथ इंटीमेट होना चाहते हैं बिकॉज़ उन्हें uh, ऐसा लगता है जैसे कि जो इंसान इतना ज़्यादा इंटेंस है, इतना ज़्यादा जिसके अंदर वो हिम्मत है उसके साथ फ़िज़िकल होना किस तरह का होगा। <laughs> Guys, they really want experience that moment with you. और uh, लोगों को दिखता है आपकी आँखों में that someone may be ditch you, शायद किसी ने आपको धोखा दिया है, ऐसा दूसरों को लगता है गाइस। या फिर किसी ने आपके ऊपर कोई काला जादू तो नहीं कर दिया है, इसीलिए आप शायद इतना रिजर्व रहते हो, किसी से बातचीत नहीं करते हो, अपने में रहते हो। शायद ऐसी तो कोई बात नहीं है, ऐसा लोग सोचते हैं गाइस। और कुछ लोग आपके बारे में ये भी बोल रहे हैं दैट उसकी हीलिंग चल रही है, वो इमोशनली मैच्योर हो रहे हैं। जब वो इमोशनली स्टेबल हो जाएँगे एट दैट टाइम शायद वो थोड़ा और ओपन अप होंगे, ऐसा लोगों को उम्मीद है आपके साथ, ठीक है। और हाँ, कभी कभार आपका गुस्सा जो है वो बाहर आता है, कभी कभार, ये मैंने रीडिंग के स्टार्टिंग में ही बोला था। और वो गुस्सा हैंडल करना तो हर किसी के बस की बात है ही नहीं, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग एंड कंट्रोलिंग हो जाते हो जब आप गुस्से में रहते हो, लेकिन वो भी दूसरों को अट्रैक्ट करता है गाइस आपके तरफ, ठीक है। They really feel so hot and sexy about you that your anger side, ठीक है, चाहे आप लड़का हो चाहे आप लड़की हो। सो गाइस आपके अंदर जो चीज़ है जो आपको यूनिक बनाती है, सो यूनिक बनाती है दूसरों से, वो है पहली बात तो गाइस आपकी इंटेंस आईज, आपकी आंखें, गहरी काली आंखें या फिर गहरी भूरी आंखें। Then your smile on your face, चाहे जितनी भी परेशानी क्यों ना हो आप मुस्कुराते हो, हंस के बात करते हो सबसे। दैट पॉजिटिविटी, सेल्फ मोटिवेटर हो आप, आपको किसी की हेल्प की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप हर दिन को एक नया जीवन समझ के जीना प्रेफर करते हो, वो चीज़, वो उम्मीद। तो गाइस लोगों को आपकी आंखों में वो उम्मीद भी दिखती है और एक सैडनेस भी दिखता है, एक खालीपन दिखता है। एंड वही सब चीज़ें आपको यूनिक बनाती है, सबसे अलग बनाती है। इवन आपका गुस्सा भी, जब आप गुस्सा होते हो ना, आप बहुत ही ज़्यादा हॉट एंड सेक्सी दिखते हो। एंड वो चीज़ ऑपोजिट जेंडर के पर्सन को आपकी तरफ और भी ज़्यादा अट्रैक्टेड लगती है। वो लोग खींचे चले जाते हैं मैग्नेट की तरह आपकी तरफ। They really want to spend that physical moment with you, ऐसा उनका ड्रीम uh, है, ठीक है। तो आप डिमांड में बहुत रहते हो pile number one. I know, I understand कि हाँ आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स है, परेशानियां हैं, लेकिन हट जाएगी। मैंने रीडिंग में बोला ना आपको, प्यार आपकी लाइफ में आ रहा है या आ रही है, वो प्यार कुछ भी हो सकता है, एक लाइफ पार्टनर हो सकते हैं या फिर आपका ड्रीम जॉब हो सकता है, कुछ भी, ठीक है।
जो भी ब्लेसिंग्स डिवाइन आपको दे रही है, बस खुशी से उसे ग्रैब कर लेना। और मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहेगी गाइस, ठीक है। सो ये था reading for pile number one. और अभी हम मूव करते हैं Pile number two की तरफ। और पहले तो देखते हैं उनके लिए कौन-कौन से कार्ड्स आए हैं। सो Pile number two, जिनका भी नाम का पहला अक्षर N से लेके Z के अंदर आता है या फिर जिन्होंने BRAVE को चूज करा है, आप लोग Pile number two हो। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो मैंने दो कार्ड सिलेक्ट कर लिए हैं। The empress का कार्ड है एंड थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है आपके लिए। सो Pile number two, आपके अंदर ऐसी क्या पॉजिटिविटी है या फिर आपका क्या ऐसा नेगेटिव ट्रेट्स है जो कि दूसरों को एक ऐसा फीलिंग देता है कि आप एक यूनिक पर्सनैलिटी हो, सबसे अलग, सबसे हटके। कौन सी ऐसी चीज़ें हैं? तो guys, to be honest with you, मुझे यहाँ पे ज़्यादातर नेगेटिव ट्रेट्स uh, नहीं दिख रहे हैं, ठीक है। पॉजिटिव बहुत ज़्यादा चीज़ें मुझे दिख रही है। लाइक फर्स्ट वन, एक पहली चीज़ या फिर ट्रेट कह लो जो आपके अंदर है जो कि आपको सबसे अलग बनाती है, that one is your own beauty, your inner beauty as well as your outer beauty. जहाँ पे कि आप दिल से ही इतने ज़्यादा खूबसूरत हो, प्योर हार्टेड पर्सन हो, and because of your pure hearted personality वो खूबसूरती आपके फ़िज़िकल लुक में भी झलकता है। आप बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत पर्सन हो, चाहे आप लड़का हो चाहे आप लड़की हो, that doesn't matter, लेकिन आपकी खूबसूरती आपको अलग बनाती है सबसे। सिर्फ आपकी बाहरी खूबसूरती नहीं गाइस, आपकी इनर ब्यूटी भी, जो आपका केयर कंसर्न रहता है अपनों के लिए, इवन दूसरों के लिए भी, वो आपको खूबसूरत बनाती है, सबसे अलग बनाती है। सेल्फलेसनेस, आप खुद से पहले दूसरों से प्यार करने की एबिलिटी रखते हो, हमेशा आप दूसरों के बारे में सोचते हो पहले, एंड उसके बाद आते हो आप खुद। एंड वही ट्रेट, वही क्वालिटी आपको सबसे अलग, सबसे हटके बनाती है गाइस। आपका नेचर ही ऐसा है, आप बाय बर्थ ही इस तरह के पर्सन हो। आपके अंदर एक फेमिनिन साइड कह लो, वो कूट कूट के भरा हुआ है, जहाँ पे कि you are always ready to help others. जब आप दूसरों की हेल्प करते हो ना, आपको खुशी मिलती है, आप खुश हो जाते हो, आपके चेहरे पे ना एक अलग सी चमक कह लो या स्माइल कह लो, वो लोगों को दिखती है। आप एक ट्रू फ्रेंड हो, आपने अपने life में कभी भी किसी को धोखा नहीं दिया है, एज ए फ्रेंड तो कभी भी नहीं। आप एक सच्चे दोस्त हो।
अगर आप किसी के फ्रेंड बनोगे ना तो उसे निभाओगे, उस तरह के फ्रेंड हो आप। तो वो बॉन्डिंग जिसे बोलते हैं, वो ट्रस्ट जिसे बोलते हैं, आँख बंद करके ट्रस्ट, वो दूसरे कर पाते हैं आपके अंदर guys. And because of that factor people really drawn towards you because of your outer beauty, yes, and as well as your inner beauty. क्योंकि हर इंसान, अम, अलग होता है, ठीक है। जो ऑपोजिट जेंडर के लोग हैं वो कुछ लोग हैं जो कि आपके साथ वो फिजिकल मोमेंट को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं। They really want to explore your sensual side, how you react, how you play with him, वो मोमेंट को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं। कुछ ऑपोजिट जेंडर के लोग हैं। कुछ लोग हैं जो कि आपके सोल को पहचानते हैं, आपकी इनर ब्यूटी को पहचानते हैं, आपकी अंदरूनी खूबसूरती को जानते हैं, that how much you you are a kind hearted person, क्योंकि आप हमेशा रेडी रहते हो गाइज। जब भी किसी को हेल्प चाहिए आप तैयार हो हेल्प करने के लिए, आप सामने से जाके हेल्प कर दो, किसी को ज़रूरत नहीं है आके आपसे हेल्प मांगने की। तो आप बहुत ही ज़्यादा नर्चरिंग, केयरिंग, सपोर्टिव इंसान हो। And because of your this kind of feminine nature ना, लोग बहुत ज़्यादा आपकी रेस्पेक्ट करते हैं। ज़्यादातर क्या होता है ना, लोग पसंद करते हैं लोगों को, ठीक है, लेकिन यहाँ पे रेस्पेक्ट कर रहे हैं आपकी। भले ही आपको लग रहा होगा कि यार कहाँ मेरी रेस्पेक्ट करते होंगे, सब तो मजाक में बात करते हैं मेरे साथ। No guys, that's not true at all. मन में वो लोग आपकी रेस्पेक्ट ज़रूर करते हैं, ठीक है। अगर एक फ्रेंड के बारे में सोचो ना तो आपका नाम पहले आता होगा आपके फ्रेंड सर्कल में, जो कि always ready to help someone, ठीक है। तो आप एक ट्रू फ्रेंड हो। ऐसा हर इंसान के अंदर वो क्वालिटी नहीं होता जो कि सच्चा दोस्त हो। जैसे कि वो एक मूवी में था ना, जय वीरू टाइप, आप उस तरह के फ्रेंड हो जो कि अपने फ्रेंड्स को सेव करने के लिए खुद को भी कुर्बान कर जाए, खुद की खुशी को भी कुर्बान कर जाए, उस तरह के फ्रेंड हो आप। You know what, seriously जो आपके फ्रेंड्स हैं ना वो बहुत लकी है। और एक चीज़ है जो कि डिवाइन की तरफ से संदेश है गाइस पाइल नंबर टू लोगों के लिए, वो मैं यहाँ पे बताना चाहती हूँ दैट अगर आप मिंगल होना चाहते हो, मीन्स अगर आप रिलेशनशिप में आना चाहते हो, तो बहुत जल्दी आपकी मुलाकात एक पर्सन से होगी ज़रूर, जिनके साथ आप स्कूल कॉलेज में पढ़े थे या फिर जिनसे आपकी मुलाकात बहुत टाइम पहले हुई थी एंड वही पर्सन आपके लाइफ में वापस आ रहे हैं, रीयूनियन हो रहा है एंड वो आपके कोई फ्रेंड ही हैं गाइस, एंड वही फ्रेंडशिप एक रोमांटिक रिलेशनशिप में तब्दील हो जाएगा, ये तो तय है, ठीक है। ये एक ब्लेसिंग कह लो या फिर सिंपली एक मैसेज कह लो डिवाइन की तरफ से आपके लिए था। अगर आपके माइंड में वो क्वेश्चन था कि कब मैं किसी रिलेशनशिप में आऊँगा या आऊँगी, मेरे साइड में भी कोई खड़ा रहेगा या खड़ी रहेगी जो कि मेरा बंदा या मेरी बंदी होगी, तो गाइस ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, बहुत जल्दी उनसे आपकी मुलाकात फिर से होने जा रही है। कोई एक रीयूनियन पार्टी में आप मिल सकते हो, कोई celebration occasion like marriage, birthday party, कुछ भी, लेकिन एक ओकेशन, हैप्पी हैप्पी सिचुएशन में आपकी मुलाकात उनसे होगी ज़रूर गाइस। सो आपके अंदर ऐसी क्या खूबियां हैं या क्या ऐसे नेगेटिव ट्रेट्स हैं जो कि आपको सबसे अलग बनाती है? तो गाइस यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ दैट, uh, भरोसा, भरोसा लोग आँख बंद करके आपके ऊपर करते हैं। आप बहुत ही ज़्यादा BRAVE पर्सन भी हो गाइस, इतना आप समझ लो, ठीक है। आप, आप खुद को इतना ज़्यादा BRAVE नहीं समझते होगे, लेकिन साहस की कमी नहीं है आपके अंदर। अगर आप ठान लो ना कि मुझे ये काम करना है तो चाहे क्यों ना कुछ हो जाए, आप वो काम को कंप्लीट करके ही दम लोगे। तो उस तरह का थोड़ा ज़िद्दी स्वभाव आपके अंदर है, ठीक है। और वो चीज़ आपको थोड़ा अलग बनाती है सबसे, बिकॉज, uh, आप पीछे हटने वालों में से नहीं हो। Then your sensual side, actually आपको पता नहीं होगा गाइस, लेकिन, uh, आपके अंदर एक, uh, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक, uh, सेंशुअल ऑरा है जो कि दूसरों को खींचता है आपके प्रति। लोग बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टेड हो जाते हैं, आपको पता नहीं होगा गाइस वो चीज़, लेकिन it's true, they really want spend that, uh, moment with you. वो सेंशुअल मोमेंट आपके साथ, uh, स्पेंड करना चाहते हैं। They really want experience that moment, क्योंकि उन्हें लगता है दैट, uh, आप, uh, बेड में बहुत अच्छा रहोगे। <laughs> आप समझ पा रहे हो, ठीक है। तो गाइस, uh, आपके अंदर का जो सपोर्टिव साइड है, जहाँ पे कि आप हमेशा रेडी रहते हो दूसरों की हेल्प करने के लिए, वो एक पॉजिटिव ट्रेट है। दूसरा आपका हिम्मत, तीसरा आपके अंदर का जो मैग्नेटिक पर्सनैलिटी कह लो, ठीक है, सेंशुअल पर्सनैलिटी जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है दूसरों को आपके प्रति, वो आपको बहुत ज़्यादा अलग बनाती है, क्योंकि हर इंसान के अंदर वो क्वालिटी नहीं होती जहाँ पे कि ऑपोजिट जेंडर के लोग बस खींचे चले जाएं, ठीक है, आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स निकाल लिए हैं, वो देख लेते हैं। सो गाइस, आपकी खूबसूरती, मैंने ये पहले ही आपको बोला था, ठीक है, कि आपकी inner beauty as well as आपकी आउटर ब्यूटी आपको यूनिक बनाती है, सबसे अलग हटके बनाती है। इवन आपका पेशेंस, आपके अंदर जो पेशेंस है ना वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। आप बहुत ही गुड मैनेजर बन सकते हो अगर आप ट्राई करो तो। या फिर इवेंट मैनेजर जो बोलते हैं, उस तरह के प्रोफेशन में भी आप एंटर कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो। वहाँ पे आपका एक्सेल होना तय है। Then uh, आपकी हेल्पिंग नेचर जो कि मैंने पहले ही बोला था, आप हमेशा रेडी रहते हो दूसरों की हेल्प करने के लिए। इवन आपका selflessness nature where you are always give that good advice to others ठीक है? आप जेलसी कभी भी नहीं रखते हो मन में। Then अगर आपने कुछ चीज़ ठान ली तो उसे पूरा करने की काबिलियत एज वेल एज हिम्मत दोनों ही आपके अंदर है। तो वो आपको अलग बनाती है गाइस हर किसी से भी। इवन अगर आपने कभी भी कमिटमेंट करा है या करोगे तो उसे निभाओगे। किसी का साथ नहीं छोड़ोगे, वो आपको अलग बनाती है सबसे। इवन आपके अंदर एक इनोसेंट प्यारा पर्सन तो है ही, लेकिन लेकिन एक एडवेंचरस पर्सन भी हो आप। एंड वही चीज़ तो दूसरों को बहुत ही ज़्यादा हटके लगती है आपके अंदर, जहाँ पे कि आप इतने फैमिनिन इंसान हो, लेकिन एट द सेम टाइम कभी कभार आप थोड़े बहुत ही ज़्यादा दबंग टाइप के हो जाते हो। तो गाइज़ आप में जैसे कि एक डुअल पर्सनैलिटी है और आप जिस पर्सन को अपने life में जगह दोगे, जिससे प्यार करोगे, वो भी ट्विन फ्लेम होगा, आपकी तरह होगा वो। बिल्कुल आपके कार्बन कॉपी टाइप का नेचर वाइज ठीक है? और गाइस आपके life में शायद हर चीज़ सडन होती है सरप्राइजिंग वे में होती है। और कभी कभार आपको मज़ा आता है, लेकिन कभी कभार आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो, बोलते हो, यार सडन सडन क्या हो रहा है? हर चीज़ मेरे life में चेंज आता जा रहा है। लेकिन गाइस जो चेंजेस आपके life में आ रहे हैं, आपके अच्छे के लिए आ रहे हैं। और अगर आपके साथ कुछ गलत भी हो रहा है ना, वहाँ से आपको कुछ लेसन्स लर्न करने पड़ेंगे, आपको चीज़ें सीखनी पड़ेंगी, इसीलिए आपके साथ गलत हो रहा है। उससे आप चिढ़ो मत, उससे आप भागो मत, उसे समझने की कोशिश करो। इसीलिए तो आपके life में कुछ अच्छी होती मीन्स कुछ अच्छी चीज़ें हो जाती है कभी कभार कुछ बुरी चीज़ें हो जाती है कभी कभार तो एक बैलेंस नहीं है यहाँ पे एंड वो बैलेंस बहुत जल्दी पूरा हो जाएगा। इवन आपका जो माइंड में एक थॉट है दैट लोग आपको जाने अप्रिशिएट करें आपके काम को, आपका नाम बने तो वो भी हो जाएगा या हो चुका है। लेकिन आप फ़ेमस ज़रूर होगे। Famous not in the sense that Tata Birla Ambani type ठीक है फ़ेमस बनना मीन्स लोग जिस भी फ़ील्ड में है, वहाँ पे फ़ेमस बनना, ठीक है? तो यहाँ पे जो आप फ़ेमस हो रहे हो, अपने काम के लिए आप फ़ेमस होगे। लोग जानेंगे because of your work because of your helping work शायद आप किसी को हेल्प करोगे एंड उसी चक्कर में आप फ़ेमस हो जाओगे, क्योंकि कुछ ना कुछ होगा ज़रूर का सडन मुझे दिख रहा है दैट आपके life में कुछ चेंज आने वाला है, सडन चेंज आने वाला है Pile नंबर टू। कुछ ऐसा काम आप करोगे जहाँ पे कि आप दूसरों को हेल्प करोगे, किसी एक इंसान की हेल्प करोगे एंड उसके बाद आपकी life एक ट्रांसफॉर्मेशन लेगी, टर्निंग पॉइंट लेगी और आपके life में कई सारे ब्लेसिंग्स आएंगे। लाइक like, जहाँ पे आप काम करना चाहते हो, कुछ ना कुछ सडन ज़रूर होने जा रहा है गाइस आपके life में, चाहे वो आपके करियर से रिलेटेड हो या आपके लव life से रिलेटेड हो या फिर सिंपली आपके life से कुछ ना कुछ एक इवेंट रिलेटेड हो, लेकिन होगा ज़रूर। एंड वही चीज़ आपकी life को पूरी तरीके से चेंज करके रख देगी। लेकिन आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जो चेंजेस मैं देख पा रही हूँ वो अच्छे के लिए मैं देख रही हूँ, ठीक है, आपके अच्छे के लिए होने जा रहा है, जहाँ पे कि लोग आपको जानने वाले हैं, अप्रिशिएट करने वाले हैं। जो भी काम आप करोगे, आप किसी की हेल्प कर रहे हो या फिर कुछ भी जो भी आप कर रहे हो उसकी सराहना करना जिसे बोलते हैं वो हो रहा है, आपका नाम हो रहा है। ओके सो गाइस, जो टॉपिक था दैट uh, आपके अंदर ऐसे क्या पॉजिटिव या नेगेटिव ट्रेट्स है जो कि आपको दूसरों से अलग हटके बनाती है, एक यूनिकनेस देती है, वो क्या है? सो गाइस, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बोल दिया है that your beauty, आपकी खूबसूरती, चाहे वो आपकी इनर ब्यूटी हो या फिर आउटर ब्यूटी हो, लेकिन आपकी खूबसूरती जो है वो आपको सबसे अलग, सबसे हटके बनाती है। आपका जो हेल्पिंग नेचर, अगर आप किसी को कमिटमेंट दोगे तो उसे पूरा करोगे, आपकी लॉयलिटी, आपका सेंशुअल साइड जहाँ पे कि you no need to put efforts to attract someone और जस्ट टू सिड्यूस समवन, आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है गाइस, बस आप एक नज़र देख लो काफ़ी है। और आपके अंदर की जो ये अच्छाई है ना, वही दूसरों को आ, आपके प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है और आपकी अच्छाई के कारण ही आप फेमस हो जाओगे गाइस। लोग आपकी सराहना करेंगे because of your helping nature. आपका जॉब ही उसी साइड से होगा जहाँ पे कि आप सर्विस प्रोवाइड करोगे, वो सर्विस कुछ भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन आप पहचाने ज़रूर जाओगे, ये तो तय है। ओके, और आपका साहस, जो आप ठान लेते हो ना वो आप करके दिखाते हो, वो चीज़ आपको अलग बनाती है, सबसे एक यूनिकनेस देती है। सो गाइस, ये था रीडिंग आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरी जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करते हैं या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। तो गाइस सपोर्ट दिखाओ और मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहेगी। So take care and be safe. Love you all. Thank you. Bye.